मैंने बोला थना जोती क्रिमिनल ने हमारा बेटर इंडी के अलावा तमिल और तेल कुमें भी रिलीज किया गया है तो गईज मुवी बन के तयार हुई है संधीभ रैंटी वांका के ढार्यक्शन में और कहीं नहीं का डारेक्शन होने की वजे से भी इस मुवी qual देखने जा रहे है और इस मुवी को टोटल बजट है 135 करोड रुपे यानि कि इस मुवी को बॉक्स ओफिस पर हिट होने के लिए 1500 करोड रुपे की कमाई करनी होगी कि जो ये मुवी बॉक्स ओफिस पर बहुत ज़ादा आराम चा कमा रही है पर इस मुवी को एक ज़ादा बेनेफिट ये भी हुआ है कि इस मुवी ने रिलिस से पहले ही 215 करोड रुपे की रिकवरी की थी और 80 करोड रुपे का प्रॉफिट ले लिया था यानि कि ये मुवी अपने पहले दिन ही बॉक्स ओफिस पर हिट हो गई थी तो अगर अब बात करें इस मुवी के बॉक्स ओफिस कलेक्शन की तो इस मुवी ने अपने पहले दिन इंडिन नेट कलेक्शन किया 64 करोड रुपे का और अगर अब बात करें आज या ने किसकी दूसरे दिन के कलेक्शन की तो गाईज आज की उक्पेंसी कल से जादा है और ये मुवी आज लगबग 60 करोड रुपे का इंडियन नेट कलेक्शन कर सकती है तो इस मुवी का दो दिनों का All India Net Collection आ रहा है 129 करोड रुपे तो वहीं दो दिनों में Indian Growth Collection आ रहा है 153 करोड रुपे और Overseas Market में भी इस मुवी ने काफी बड़ीया कमाई करते हुए 52 करोड रुपे कमा लिए हैं तो इस मुवी का दो दिनों का Worldwide Growth Collection आ रहा है 205 करोड रुपे तो गाइस दो दिनों 205 करोड रुपे और ये मुवी के इमल दो दिनों में ही Box Office पर हिट का टेक ले रही है तो गाइस ये मुवी रनवीर कपूर के करियर की सबस्दा कमाई करने वाली मुवी तो बनने ही वारी है और साथ ही में इस साल की एक बड़ी मुवी भी बन जाएगी तो गाइस ये थी निमल मुवी की Box Office Report आप लोको वीडियो कैसे लगा कमेंट करना ना भूले और चलने पे लिवार आए हैं तो चलनल रूर सबस्क्राइब कर ले तो आपको मिलते रहेगी चलनल पे हर मुवी की Box Office Report अब मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाई